भावना आपकी देखकर मुझे ऐसा लगता है, शब्द आपके देखकर सुन के मुझे ऐसा लगता है कि आप इस देश को कहां लेके जा रहे हैं, शायद जनता जनार्दन समझ रही होगी। Sambit Patra,
अखबार पढ़ के जनता जनार्दन सब कुछ समझ लेती है, आपकी सुने ना सुने अखबार पढ़ के
Sambit Patra सुना आपने योगी आदित्यनाथ के बारे में,
ये पूरा बोल लें।
समझ लेती है जनता जनार्दन।
अमित शाह के बारे में क्या कुछ कहा गया, और उसके बाद मैं mehmood pracha के पास भी जाऊंगा। क्विकली Sambit Patra.
देखिए अमीश जी, इनका कहना है कि अमित शाह ने सुपारी ले रखी है, योगी आदित्यनाथ ने सुपारी ले रखी है और इनकी सुपारी ले रखी है। सुपारी लेने के बाद, डरे हुए होने के बाद, कहीं के ना होने के बाद ये रोज टीवी में जिस प्रकार का जहर उगलते हैं वो हम और आप देखते हैं। आज मुझे आपको बताऊं, सही मायने में मैं ये डिबेट सुन रहा था, थोड़ी देर पहले Chandrayaan भी लॉन्च हुआ है। मैं डॉक्टर अब्दुल कलाम को बहुत मिस कर रहा हूं। यह देश कभी भी हिंदू मुसलमान नहीं करता है। यह देश चाहता है, हर आदमी को चाहता है जो वाकई इंटीग्रेशन चाहता है। हर आदमी आज, आज मैं बहुत मिस कर रहा हूं अब्दुल कलाम को। एक ऐसा मुसलमान जिसने कभी भी हिंदू मुसलमान नहीं सोचा, जिसने कभी भी ये नहीं सोचा कि मुझे डर है, मुझे किसी चीज से अलग होना है, मैं यहां हिंदुस्तान में हूं, पाकिस्तान नहीं गया और इसलिए मेरा खराब हो रहा है, मुझे हथियार रखना है। अब्दुल कलाम का हथियार क्या था? अब्दुल कलाम का हथियार साइंस था, टेक्नोलॉजी थी, किस प्रकार भारत आगे बढ़े, अब्दुल कलाम का वो हथियार था। इसलिए आज हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो या ईसाई हो, वो अब्दुल कलाम को याद करता है। मगर प्राचा साहब का हथियार क्या है? रहमानी जी का हथियार क्या है? ये अभी बिस्कुट खा रहे थे, आराम से बिस्कुट खा रहे थे और अभी बिस्कुट खत्म होते ही डर गए। किसी ने इनकी सुपारी दे दी, कोई इनको मारना चाहता है, ये इतने डरे हुए हैं। इनका हथियार नफरत है, इनका हथियार हेट्रेट है, इनका हथियार बंटवारा है, इनका हथियार बट सर देखिए सर, आप, आप इतना गुस्से में, मुझे थोड़ा बोलने दीजिए सर, इतना गुस्सा मत करिए, थोड़ा दया भी करिए, दूसरों को बोलने दीजिए।
मैंने तो नहीं कहा कि मैं डरा हूं, मैंने नहीं कहा मैं डरा हूं, हमने कहा गुस्से में है लोग।
देखिए अब रहमानी साहब, मैं बड़ा सम्मान करता हूं, ये एसडीपीआई के हैं। एसडीपीआई किसकी बॉडी है? ये PFI, Popular Front of India की बॉडी है। जिस जोसेफ प्रोफेसर का हाथ काट दिया था, क्या उस जोसेफ को भी बंदूक रखना चाहिए? क्या उस जोसेफ के घर वालों को, प्रोफेसर जोसेफ के घर वालों को तमंचा रखना चाहिए कि जब इनके लोग घुसे तो वो उसे गोली मार दे? जब पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया सड़क पर से उठाकर किसी को भी केरल के अंदर मार देते हैं तो क्या उनको गोली मारनी चाहिए?
जी संबित।
कश्मीरी पंडितों को जब घर, रुक जाइए, रुक जाइए, मैं भी डरा हुआ हूं, मैं आज डरा हुआ हूं क्योंकि ये बंदूक रखने वाले हैं, मुझे बोलने दीजिए, मुझे बोलने दीजिए क्योंकि आज मैं डरा हुआ हूं।
अब देखिए मुझे जवाब देना पड़ेगा।
देखिए, ये कश्मीरी पंडितों की घर से इनकी मां बहन को बाहर खींच खींच के सड़कों पर बलात्कार किया गया, कहा गया कि मां बहन को छोड़ो और तुम कश्मीर से निकल जाओ।
हजारों कश्मीरी पंडितों को मौत के घाट उतार दिया। किसी ने कहा कि इनको बंदूक रखना चाहिए, किसी ने कहा कि हमें दंगे भड़काने चाहिए, किसी ने कहा कि self-defence के लिए हमें तमंचे रखने चाहिए। खुदा ना खास्ता किसी ने कह दिया होता तो यही पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया वाले, यही all India Muslim personal law board के जो वकील यहां बैठे हैं, वो सर पे आसमान खड़ा कर देते और कहते हमें ये पाकिस्तान जाने के लिए कह रहे हैं, हम जीने लायक नहीं है। ये आजम खान 26-26 एफआईआर इनके खिलाफ होते हैं, गरीब लोगों की जमीन हड़प लेते हैं, और जब इन पे कार्यवाही होती है तो ये कहते हैं हिंदुस्तान बदतर देश है, हिंदुस्तान में रह के हमने बड़ा खराब किया, हमें पाकिस्तान चला जाना चाहिए था।
जी, उनके पार्टी के विधायक कह रहे हैं कि जो बीजेपी की दुकान है वहां से माल ना खरीदो।
देखिए अब्दुल कलाम जी को याद करिए, कोई अब्दुल
जी
जी जी बस अब अब
कलाम से घृणा नहीं करता है, मगर
जी जी
लंबी हो गई ना।
आप
जी, एक सेकंड, अब अब
अरे अमीर जवाब भी देना है, इतनी लंबे भाषण का जवाब कैसे
जैसे लोगों से हमें आज सोचना पड़ रहा है कि आखिर हम कहां जा रहे हैं।
नहीं, बिल्कुल, अब mehmood pracha की भी बारी है।
देंगे? जवाब भी देना है ना।
एक सेकंड तस्लीम रहमानी, आपकी टर्न आ जाएगी, mehmood pracha की भी बारी है।
नहीं, आखिर कितनी देर खामोश रहेंगे? इतने इतने लंबे, इतना इतनी लंबी तकरीर करेंगे।
ठीक है, तस्लीम, तस्लीम रहमानी, नहीं नहीं बिल्कुल एक सेकंड, आप, आप जिसकी टर्न आएगी, जिसको मैं बोलूंगा वही बोले, मेरा निवेदन है
नहीं, हम तो तकरीर
नहीं,
ये आपसे।
ही कर सकते हैं साहब, आपके
मैं मैं ये कह रहा था कि आप आप
तस्लीम रहमानी, तस्लीम
पास तो बंदूक आ गया है,
सही कह रहे हैं,
रहमानी,
हम तो तकरीर ही कर
आप सही कह रहे हैं
तस्लीम
सकते हैं,
कि
रहमानी, 30 सेकंड में आप
आपके पास तो बंदूक आ
आपने
अपनी बात को रखिए, 30
गया है,
आपने
सेकंड में आप अपनी बात को रखिए।
मैं, मैं वही कह रहा हूं कि आप, आपने कहा कुछ नहीं, आप सही कह रहे हैं कि हमने कुछ नहीं कहा, लेकिन करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। कश्मीरी पंडितों को आपने बा-, यहां लाके बहुत आराम से यहां सबको नौकरियां भी दी है, सबको वजीफे भी दे रहे और इतने आराम से जी रहे कि आज कश्मीर वापस जाना नहीं चाहते।
ऐसे आराम से आप भी जी रहे हो ना।
आपने 60 से ज्यादा लोगों को कत्ल किया
तस्लीम रहमानी आपको कहाँ ले जाए,
तो आराम से
केरल में, जो,
कहाँ ले जाकर के ऐसे
जीना मुश्किल काम है क्या?
जो आरएसएस, जो आरएसएस के हाथों,
नहीं, आराम से जीना ये उनका पाप है। मतलब जो,
दिखाई देता है घर से बाहर निकलने?
आरएसएस के हाथों जिन लोगों ने कत्ल हुआ,
मतलब आप उनको निकालोगे वो जस्टिफाई करोगे?
इसराइली
आप पचपन, पचपन
कश्मीरी पंडितों को आपने कश्मीर
तस्लीम रहमानी,
से ज्यादा सा-, पचपन से ज्यादा 60 दिन में
से निकाल दिया, वो सही है, वो आराम से भी ना रहे,
तस्लीम रहमानी आपको कहाँ
आप लिंचिंग करा
नौकरी भी
ले जाकर के रखे
चुके,
ना करे।
बड़े आराम से
अवस्थी जी, मैं आपके दो मिनट में आ रहा हूं, 2 मिनट में आ रहा हूं आपके पास।
आप लिंचिंग करा चुके, आप चौवन हजार से ज्यादा शाखाओं में लोगों को मिलिट्री ट्रेनिंग दे रहे हैं।
कहाँ कहाँ ले जाकर के रखे आपको?
आपने कहा कुछ भी नहीं। मैं यही कह रहा हूं, प्राचा साहब से भी यही कह रहा हूं, इन्होंने कहा कुछ भी नहीं।
मिलिट्री ट्रेनिंग,
पचपन हजार
एक, एक
मिलिट्री ट्रेनिंग कौन
शाखाओं में
बात
दे रहा है किसको?
लाखों नौजवानों को आप मिलिट्री ट्रेनिंग दे रहे हैं, आप, आप हथियार चलाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं, आप लाठी चलाने की ट्रेनिंग दे, आप कह कुछ भी नहीं रहे, आप कह कुछ भी नहीं रहे।
बताइए, इस देश के अंदर आप, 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 आप कह रहे हैं आप अमन की आशा की बयार चलाना चाह रहे हैं बंदूकों के साथ, लाइसेंसी हथियार ले लो, अपने घर में लाइसेंसी हथियार रख लो, ये, ये कहकर आप अमन, अमन, अमन पेश करना चाह रहे हैं।
और आजम खान की स्टेट लिंचिंग उस आदमी से करा रहे हैं जिसके ऊपर कत्ल के मुकदमे, जिसके ऊपर कत्ल के मुकदमे, जो हिंदू युवा वाहिनी की सरकार चला रहा है भा-, उत्तर प्रदेश में, जिसके ऊपर आतिशजनी के, लूट के, रेप के 16 से ज्यादा मुकदमे हैं, उस आदमी, उस आदमी के जरिए आप लिंचिंग करवा रहे हैं और उसके बाद आप कहते हैं कि हम तो कुछ कहते नहीं है।
वो असीम वकार ने थोड़ा एक्सपोज करा, असीम वकार साहब ने थोड़ा एक्सपोज करा mehmood pracha एंड पार्टी को भी, कल्बे जावेद के साथ, कल्बे जावेद राजनाथ सिंह के साथ वैसे तो आप, आ, घूमते हैं जो, जो असीम वकार ने बोला, और यहां पर वो कह रहे हैं कि अब यहां पर आप कह रहे हैं कि बंदूकें रख लेनी चाहिए। एक सेकंड रुकिए, एक।